नमस्कार, Apka Akhbar के रविवारी अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। मैंने अपने कई वीडियोस में और कई बार कहा है, सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट का जो नेहरू गांधी परिवार में ये जो एहसास है, ये ये जो भावना है, वो कहाँ से आती है, उसके उदाहरण तो बहुतेरे हैं, मतलब पहले भी दे चुका हूँ, आगे भी देता रहूँगा, लेकिन आज एक विशेष बात पर आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूँ। देखिए, ये सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट आता है जब आपको कानून से ऊपर समझा जाता है, जब आपके लिए कानून बदल दिए जाते हैं। तो क्या आपने सुना है किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में, राजा महाराजाओं के समय की बात छोड़ दीजिए, किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में किसी एक परिवार की संपत्ति को स्टेट टैक्स से यानी कर से बचाने के लिए कानून बदल दिया गया हो, और जिसके लिए बदल दिया जाए उसके मन में किस तरह का भाव होगा, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो नेहरू गांधी परिवार के जो लोग हैं, जो सदस्य हैं, उनमें ये जो सेल्फ इंटाइटलमेंट का भाव है, ये कोई हवाई बात नहीं है, ये उनको विरासत में मिला हुआ है। अभी उस पर, उस मुद्दे पर आए उससे पहले उसका देखिए, हर हर बात का, हर काम का, हर कदम का, हर फैसले का एक संदर्भ होता है। इस लोकसभा चुनाव के दौरान सैम पित्रोदा ने एक बयान दिया था, आपको भी याद होगा, इनहेरिटेंस टैक्स लगना चाहिए भारत में जैसा अमेरिका में लगता है। और उन्होंने कहा अमेरिका में लगता है और 50% जो है वो संपत्ति व्यक्ति के मरने के बाद स्टेट को यानी सरकार को चली जाती है। हालांकि उन्होंने गलत कहा था, अमेरिका में पूरे देश में ये कानून नहीं है, अमेरिका के कुछ राज्यों में है, और टैक्स का स्लैब भी जो है 50% नहीं है, वो 30% के करीब है। लेकिन उन तथ्यों को छोड़ देते हैं, वो उस, उस पर जाने से जो है बात आगे बढ़ेगी नहीं और उसका अब कोई मतलब भी नहीं रह गया, वो चुनाव के समय की बात थी। सैम पित्रोदा के इस बयान पर बड़ा हंगामा मचा, बीजेपी ने विरोध किया। प्रधानमंत्री ने एक बात कही कि कांग्रेस का तो यही मोटो है, यही नारा है कि आप कि आपकी संपत्ति की लूट आपके जीवन में भी और जीवन के बाद भी, तो ज़िंदगी के साथ भी ज़िंदगी के बाद भी, ये ये जो है टैगलाइन है एलआईसी की, उसी का इस्तेमाल किया उन्होंने।
और जब इसका दिखा कांग्रेस पार्टी को कि नुकसान हो सकता है, उसमें कहा यह गया था कि इनहेरिटेंस टैक्स लागू किया जाना चाहिए और आपकी संपत्ति का जो है बड़ा हिस्सा आपके निधन के बाद आपके बच्चों के पास जो जाएगा उसमें से आधा सरकार को मिलना चाहिए टैक्स के रूप में। तो जब विरोध ज़्यादा दिखने लगा तो कांग्रेस ने पहले अपने को अलग किया इससे कि ये निजी बयान है सैम पित्रोदा का। फिर और विरोध बढ़ा, लगा कांग्रेस पार्टी को कि इसका नुकसान हो जाएगा चुनाव में, तो उन्होंने सैम पित्रोदा को जो है ओवरसीज़ कांग्रेस के वो अध्यक्ष हैं और rahul gandhi के सबसे बड़े सलाहकार हैं, तो उनको ओवरसीज़ कांग्रेस के अध्यक्ष पद से हटा दिया गया और चुनाव ख़त्म होते ही फिर बहाल कर दिया गया। ये कहानी अलग है। आज सैम पित्रोदा की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, आज सिर्फ और सिर्फ गांधी परिवार की सेल्फ एंटाइटलमेंट का जो भाव है वो कहाँ से और कैसे आता है उसकी बात कर रहा हूँ। तो सैम पित्रोदा ने ये बयान दिया, उसके बाद उनका क्या हुआ आपको मालूम है, और चुनाव के बाद किस तरह से उनको फिर से बहाल किया गया ये भी आपको बता दिया। सवाल ये है कि क्या देश में इनहेरिटेंस टैक्स की बात पहली बार हुई? 1953 का स्टेट ड्यूटी एक्ट आज़ादी के बाद से लागू था। इनहेरिटेंस का टैक्स लगता था, व्यक्ति की मृत्यु के बाद उसकी जो संपत्ति है उसके जो वारिसों को मिलती थी उसमें से सरकार टैक्स लेती थी और इस टैक्स का स्लैब था। 20 लाख से ज़्यादा की संपत्ति पर पचासी परसेंट, eighty five percent state duty थी। उसको आम बोलचाल की भाषा में डेथ ड्यूटी भी कहते थे। तो ये स्टेट ड्यूटी स्लैब वाइज थी कि इतनी संपत्ति होगी तो इतना टैक्स, इतनी होगी तो इतना टैक्स। जो मैक्सिमम स्लैब था 20 लाख से ऊपर की संपत्ति पर 85% टैक्स। अब ये बात एक दिन मैं, मेरे मन में बहुत दिन से है, किसी दिन बताऊंगा कि कांग्रेस पार्टी ने, कांग्रेस की सरकारों ने किस तरह से इस देश को बेईमानी की ट्रेनिंग दी, बेईमानी करने के लिए मजबूर किया और बेईमानी का कैसे जो है वो साम्राज्य स्थापित किया। लेकिन वो फिर किसी दिन। अब हुआ ये टैक्स तो लागू कर दिया सरकार ने कि इससे जो पैसा आएगा वो गरीबों में बांटा जाएगा, मतलब उनके विकास के लिए खर्च किया जाएगा, लेकिन कुछ ज़्यादा पैसा आया नहीं। उसके दो कारण, एक, बेनामी संपत्ति होने के कारण उस व्यक्ति के नाम से जो है संपत्ति है ही नहीं तो उस पर टैक्स क्या लगाएंगे, और दूसरा, दूसरा जो है संपत्ति की असली कीमत को छुपाना।
इसके लिए इस्तेमाल हुआ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का और गवर्नमेंट वैल्यूअर्स का। दरअसल गवर्नमेंट वैल्यूअर्स जो है वो संपत्ति का अनुमान लगाते थे कि किसकी संपत्ति की का मूल्य आज जो बाज़ार मूल्य है उसके हिसाब से कितना होगा। इसमें बड़े पैमाने पर धांधली होती थी, तो सरकार को इस टैक्स से कुछ मिलता नहीं था, लेकिन वो टैक्स ख़त्म नहीं किया गया। और फिर इसकी आलोचना इस आधार पर हुई कि ये डबल टैक्सेशन है, क्योंकि व्यक्ति जीवित रहते हुए उसकी जो संपत्ति है उस पर संपत्ति कर यानी वेल्थ टैक्स देता था, और उसके निधन के बाद उसका परिवार जो है, उसके वारिस जो है, वो स्टेट ड्यूटी दे रहे हैं। तो ये डबल टैक्सेशन हो गया, लेकिन इससे भी सरकार पर कोई असर नहीं पड़ा, क्योंकि ये आम लोगों की बात थी। कानून आम लोगों की मदद के लिए नहीं बनाए जाते थे। नेहरू गांधी परिवार के राज में आप देखेंगे तो बहुत से कानून आपको ऐसे मिलेंगे जो आम लोगों को परेशान करने के लिए ज़्यादा बनाए जाते थे, उनका जीवन मुश्किल करने के लिए ज़्यादा बनाए जाते थे। तो इस कानून में इतनी खामियां होने के बावजूद और इसका कोई फ़ायदा न होने के बावजूद इस कानून को ख़त्म नहीं किया गया, लेकिन और 30 साल तक ख़त्म नहीं किया गया। अब सवाल आता है कि ख़त्म क्यों किया गया? 1985 में इसको ख़त्म कर दिया गया। अब आप कहेंगे 1985 में ऐसा क्या खास हुआ, वो जानने की बड़ी ज़रूरत है। राजीव गांधी उन्नीस सौ चौरासी दिसंबर में जो लोकसभा चुनाव हुए, इंदिरा गांधी की हत्या के बाद उसकी सहानुभूति की लहर में प्रचंड रूप से चुनाव जीत कर आए। विश्वनाथ प्रताप सिंह वित्त मंत्री थे, उनकी सरकार के पहले बजट में ये जो इनहेरिटेंस टैक्स है या स्टेट ड्यूटी कह लें, ये स्टेट ड्यूटी एक्ट 1953 जो है, इसको एबॉलिश कर दिया गया। बात इतने तक नहीं है। आपको लगेगा बड़ा प्रोग्रेसिव जो है कदम था, लोग परेशान हो रहे थे, सरकार को फ़ायदा नहीं हो रहा था, तो ख़त्म कर दिया कानून, तो इस, ये तो अच्छी बात है। लेकिन इसके पीछे की कहानी ज़रा समझिए। आमतौर पर होता यह है कि कोई कानून लागू होता है या ख़त्म किया जाता है तो उस दिन से होता है, प्रेजेंट में होता है, पिछली तारीख से नहीं होता। इस कानून को 1 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी से ख़त्म किया गया और इसको ख़त्म करने के बाद बड़ी जो है डिमांड हुई, बड़ा प्रेशर राजीव गांधी बेनामी संपत्ति के खिलाफ कानून लाने का। तो 1988 में वो कानून लेकर आए बेनामी संपत्ति के खिलाफ, संसद से पास हो गया। लेकिन आपको मालूम है, अभी सीए के मामले में देखा है तो इसलिए याद भी होगा कि कोई भी कानून संसद से पास हो जाए, राष्ट्रपति की मंजूरी मिल जाए, उसके बाद भी लागू तभी होता है जब उसके रूल्स फ्रेम करती है सरकार। राजीव गांधी ने उसके रूल्स फ्रेम नहीं किए।
क्योंकि उस कानून को लागू करने की नीयत नहीं थी। उनको मालूम था कि इसमें ज़्यादातर उनकी पार्टी के लोग फंसेंगे, उनकी संपत्तियां जाएंगी। तो जो 1988 में बेनामी संपत्ति के खिलाफ कानून बना था, उसके रूल्स फ्रेम किए मोदी सरकार ने 2016 में, और उसके हिसाब से मुकदमे दायर हो गए। जो बेनामी संपत्तियां मिली जिनका पता चला, वो लोग कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा अजीब फैसला दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये कानून 2016 से लागू होगा, तो उससे पहले जो मुकदमे किए गए थे वो सब निरस्त हो गए, तो उन सब की संपत्तियां बच गई। सरकार का ये कहना था कि चूंकि ये कानून संसद से 1988 में 1988 में पास हुआ था, तो ये उसी तारीख से लागू होना चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने नहीं माना। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये कानून जो है वो आप पिछली तारीख से लागू नहीं कर सकते। हालांकि कानून बना तो पिछली तारीख में ही था, लेकिन खैर आज का मुद्दा वो नहीं है। तो बेनामी संपत्ति का कानून राजीव गांधी ने नहीं बनाया, मतलब उसको लागू नहीं होने दिया। उसके लिए देश को एक नरेंद्र मोदी का इंतज़ार करना पड़ा कि वो आएंगे, प्रधानमंत्री बनेंगे, तब ये बेनामी संपत्ति का कानून बनेगा। तो वो कानून अब बन गया है। ये अलग बात है कि 1988 से 2016 के बीच में जिन लोगों ने बेनामी संपत्ति अर्जित की वो सब बच गए सुप्रीम कोर्ट के फैसले की वजह से। लेकिन मैं जो है स्टेट ड्यूटी की या इनहेरिटेंस टैक्स की बात कर रहा था। तो क्या हुआ था 1985 में जिसकी वजह से ये कानून रद्द करना पड़ा? आपको मालूम है कि 31 अक्टूबर 1984 को इंदिरा गांधी की हत्या हो गई और उन्होंने एक वसीयत तैयार किया कराई थी जो 1981 में तैयार हुई थी, और उन्होंने अपनी सारी संपत्ति अपने ग्रैंड चिल्ड्रन के नाम कर दी थी, यानी अपने पोते पोतियों के नाम। कौन कौन? rahul gandhi, priyanka gandhi, उस समय वाड्रा नहीं हुई थी, priyanka gandhi, varun gandhi. दो बच्चे rajiv gandhi के थे और एक जो है sanjay gandhi का। ये वसीयत उन्होंने sanjay gandhi की मृत्यु के बाद बनाई। उसमें जो उनकी संपत्ति थी उसमें मेहरौली में एक फार्म हाउस जो बन रहा था, आपको याद होगा कि indira gandhi 1977 में चुनाव हार गई थी, प्रधानमंत्री पद से हट गई थी, सरकारी आवास चला गया था। तो उस समय कहीं रहने के लिए उनको जगह मिले, इसके लिए उन्होंने जो ज़मीन थी मेहरौली में, दिल्ली के शहर के आउटस्कर्ट्स पे है, अब तो एक तरह से शहर में ही है, वहाँ फार्म हाउस बनवाना शुरू किया। उन उसी बीच में उनके एक पारिवारिक मित्र जिनको सरकारी बंगला मिला हुआ था, उन्होंने खा, खाली कर दिया परिवार के लिए, तो परिवार उसमें शिफ्ट हो गया।
तो ये जो मेहरौली का फार्म और फार्म हाउस आधा बना हुआ, उसके अलावा शेयर्स, डिबेंचर्स और जो है बॉन्ड जो थे, ज्वेलरी, एंटीक आइटम्स और इंदिरा गांधी और जवाहरलाल नेहरू ने जो किताबें लिखी थी उसकी कॉपीराइट। फार्म हाउस के बारे में और फार्म के बारे में ये कहा गया ये तीनों बच्चों में बराबर बराबर बटेगा और संपत्तियां भी बटी। लेकिन इंदिरा गांधी की जो ज्वेलरी थी और एंटीक आइटम थे वो इंदिरा गांधी ने पूरी तरह से priyanka gandhi के नाम किया। उस समय की गणना के अनुसार ये सारी संपत्ति का आकलन जो किया गया वो इक्कीस लाख पचास हज़ार। और आपको मैंने पहले बताया कि 20 लाख से ऊपर का जो स्लैब था पचासी परसेंट टैक्स था। तो अगर वो कानून लागू रहता तो पचासी परसेंट, एट्टी फाइव परसेंट सरकार टैक्स ले लेती है। अब आप भी कमाल की बात कर रहे हैं, गांधी परिवार कोई सामान्य नागरिक हैं ये लोग, तो इनके लिए कानून बदल दिया गया। वो टैक्स देंगे, जो आम आदमी टैक्स देता है जिस दर से उसी दर से वो भी टैक्स देंगे, ये कैसे हो सकता है? तो ये इनहेरिटेंस टैक्स या state duty, state duty act 1953 abolish कर दिया गया। और एबॉलिश किया गया 1 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी से इसको लागू किया गया। और इंदिरा गांधी की विल 2 मई 1985 को सार्वजनिक हुई। सार्वजनिक कैसे हुई? राजीव गांधी को उसके लिए अदालत में जाकर उसको सर्टिफाई कराना था। तो यूपीआई, यूनाइटेड प्रेस इंटरनेशनल, एक न्यूज़ एजेंसी, उसने ये खबर चलाई और पूरे देश के अखबारों में छपी ये खबर। 2 मई को ये सार्वजनिक हुआ, ये खबर चली तो संपत्ति का पूरा ब्यौरा सार्वजनिक हुआ। उस विल में इंदिरा गांधी ने विल के एग्जीक्यूशन के लिए राजीव गांधी और सोनिया गांधी को जिम्मेदारी सौंपी थी, mainkagandhi को नहीं। लेकिन अपनी संपत्ति में से अपने बेटे राजीव गांधी और दोनों बहुओं यानी सोनिया गांधी और mainkagandhi को उन्होंने कुछ भी नहीं दिया। जो कॉपीराइट था इंदिरा गांधी की किताब और जवाहरलाल नेहरू की किताब का, वो कॉपीराइट भी बच्चों में बटा। तो देश में इनहेरिटेंस टैक्स था लगभग 3 दशक तक था, उसको ख़त्म किया गया। एक कानून जो बनाया गया था संसद से, उसको ख़त्म किया गया इसलिए नहीं कि लोगों को परेशानी हो रही है, आम लोगों को इसका नुकसान हो रहा है, ये ड-, एक तरह का डबल टैक्सेशन है, इस वजह से भी नहीं, इस वजह से भी नहीं कि इससे सरकार को कोई विशेष आमदनी नहीं हो रही है। इस कानून को ख़त्म किया गया गांधी परिवार की संपत्ति को कर से, टैक्स से बचाने के लिए।
तो बताइए, जिसके साथ ये हुआ हो, बचपन में जिसको इस तरह का फ़ायदा मिला हो कि उसकी संपत्ति पर टैक्स न लगे, इसके लिए भारत सरकार कानून ख़त्म कर दे, कानून बदल दे, उसके अंदर सेल्फ इंटाइटलमेंट का भाव क्यों नहीं आएगा? rahul gandhi को यही तो लगता होगा कि हमारे लिए तो कानून बदल सकता है, हम तो सामान्य व्यक्ति है नहीं, अगर हमारे रास्ते में कोई कानून आएगा तो उसे बदल दिया जाना चाहिए। ये बड़ी स्वाभाविक वृत्ति उनके मन में है और उसके कारण है और उसका संदर्भ भी है। तो इनहेरिटेंस टैक्स जो है वो भारत में लागू था। सैम पित्रोदा ने ये बात नहीं बताई, ये भी नहीं बताया कि उसे ख़त्म क्यों किया गया, कांग्रेस के किसी नेता ने नहीं बताया। तो ये खेल गांधी परिवार को सामान्य कानून और सामान्य लोगों से ऊपर रखने का लंबे समय से चल रहा है, बल्कि आज़ादी के पहले से चल रहा है और आज़ादी के बाद तो और धूम धड़ाके से चलने लगा। उन्हीं की सरकार थी। सत्रह साल आज़ादी के बाद jawaharlal nehru जो है प्रधानमंत्री थे, बीच में कुछ समय के लिए शास्त्री जी बने, फिर उसके बाद indira gandhi बन गई, फिर rajiv gandhi बन गए और उसके बाद कांग्रेस की प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से सरकारें रही। तो संविधान और कानून दोनों गांधी परिवार पर लागू नहीं होते, ये संदेश देने की बार-बार कोशिश होती है। और एनएससी पर तो प्रधानमंत्री ने बोला था, आपको मालूम होगा कि 2004 में हंसराज भारद्वाज कानून मंत्री थे, प्रस्ताव लेकर आए थे कैबिनेट पे कि एनएससी के चेयरपर्सन के पास हर मंत्रालय की फाइल जा सकती है, यानी sonia gandhi super prime minister बन जाए। इसका बड़ा विरोध हुआ। विरोध के बाद ये प्रस्ताव वापस लिया गया। हालांकि फिर अनौपचारिक रूप से ऐसा होने लगा। एक वरिष्ठ अधिकारी लगभग रोज फाइल लेकर sonia gandhi के पास जाते थे 2004 से 2014 के बीच में। अंदाज़ा लगाइए कि देश के प्रधानमंत्री की क्या हैसियत थी। ये मनमोहन सिंह की मैं मानता हूं कि बेशर्मी है कि वो अपने पद पर बने रहे। उनको पद मिला, पद के अधिकार कभी नहीं मिले। उनके कैबिनेट के सदस्यों ने उनको कभी वो इज्जत दी नहीं जो एक प्रधानमंत्री को मिलनी चाहिए थी। और कैबिनेट के सदस्यों की क्या बात करें, rahul gandhi जो एक सामान्य सांसद थे, वो कैबिनेट से पास ऑर्डिनेंस का जो है ड्राफ्ट, उसको सार्वजनिक रूप से प्रेस कॉन्फ्रेंस में फाड़ देते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता है।
तो प्रधानमंत्री के सामने सिर्फ एक लक्ष्य था, अपनी कुर्सी बचाए रखना, और मनमोहन सिंह ने वही किया 10 साल तक। इसी तरह से उन्होंने अपनी कुर्सी बचाई। लेकिन मैं बात तो गांधी परिवार की कर रहा हूं। उनको 2014 के बाद से लगातार झटके लग रहे हैं। आपको मालूम है एसपीजी एक्ट बना, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप बना राजीव गांधी की हत्या के बाद, और प्रधानमंत्री की प्रोटेक्शन के लिए एक स्पेशल फोर्स बनाई गई। राजीव गांधी की हत्या के बाद में उसमें एसपीजी एक्ट में अमेंडमेंट किया गया कि प्रधानमंत्री के परिवार को भी सुरक्षा मिलेगी और पूर्व प्रधानमंत्री के परिवार को भी मिलेगी। इस नाते sonia gandhi, rahul gandhi और priyanka gandhi को भी एसपीजी का प्रोटेक्शन मिल गया। और उसके बाद फिर उसमें संशोधन किया गया कि लाइफ टाइम मिलेगा। नरेन्द्र मोदी की सरकार आई, उन्होंने एसपीजी प्रोटेक्शन हटा लिया। जिस उद्देश्य के लिए बना था वो कानून वही रहने दिया कि ये केवल प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए बना हुआ स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप है, किसी और की सुरक्षा में नहीं लगेगा। इसका मलाल जो है और इसकी जो चुभन है, गांधी परिवार आज तक भूल नहीं पाया है। तो वो जो विशिष्टता का भाव है, उस पर प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी ने लगातार चोट की है। हमसे कौन पूछ सकता है? आपको मालूम है इंदिरा जी की हत्या हुई जब, तो आर के धवन के अलावा कोई दूसरा और जो था वहाँ पर, एक जिसको प्रत्यक्षदर्शी या प्रत्यक्ष गवाह कह सकते हैं, वो sonia gandhi थी। गोली की आवाज़ सुनकर भागकर वो घर से बाहर निकली थी। गोली से घायल indira gandhi को गिरते हुए देखा था। लेकिन पूरे ट्रायल के दौरान कभी sonia gandhi का न जांच एजेंसी ने बयान लिया, न कोर्ट में उनको किसी गवाही के लिए पेश किया गया। ये ताकत है गांधी परिवार के सेल्फ एंटाइटलमेंट की, कानून से ऊपर है। आप कल्पना कर सकते हैं कोई और होता तो उसको गवाही के लिए न बुलाया जाता, ये हो सकता था, लेकिन ऐसा हुआ। और इसके एक नहीं कई उदाहरण हैं। हमको हाथ कौन लगा सकता है? हमको कानून के सामने कौन खड़ा कर सकता है? मोदी ने खड़ा कर दिया। अदालत में पेश होना पड़ा, अदालत में जाकर जमानत लेनी पड़ी। rahul gandhi अब भी अपना दर्द बयान करते हैं कि ईडी ने उनसे 55 घंटे पूछताछ की। तो ये जो गुरूर का मुकुट पहन रखा था उसको चकनाचूर कर दिया मोदी ने।
ये बता बता दिया कि आपके लिए भी वही कानून है जो इस देश के सामान्य व्यक्ति के लिए है। इसकी चोट है जिसकी वजह से इत, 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 इतना विश्वमन rahul gandhi कर रहे हैं, व्यक्तिगत हमला। फिर कह रहा हूं, सरकार पर हमला करें, उसकी नीतियों पर हमला करें, पार्टी की आलोचना करें, वो सब जायज़ बात। लेकिन जिस तरह का जहरीला हमला व्यक्तिगत रूप से प्रधानमंत्री पर किया जाता है, जिस तरह से उनको अपमानित करने की कोशिश होती है rahul gandhi और उनके साथियों द्वारा, उसका दर्द यहां से निकलता है। ये जो सेल्फ एंटाइटलमेंट का तमगा लगा उनके गले में लटका हुआ था गांधी परिवार के, उसको नोच कर फेंक दिया है नरेंद्र मोदी ने। ये गलती है, ये अपराध है उनका। कहाँ उनके लिए कानून बदल जाता था, कहाँ उनको सामान्य कानून के मुताबिक रहना पड़ रहा है। नेशनल हेराल्ड के मामले में कई हजार करोड़ के घोटाले के मामले में जमानत पर रिहा हैं rahul gandhi और sonia gandhi. ये सुनने में बहुत सामान्य सी बात लग सकती है, लेकिन उन लोगों के लिए सामान्य बात नहीं है। उनको कभी अदालत में पेश होकर जमानत लेना पड़ेगा, ये उनकी कल्पना से बाहर था। और आने वाले दिनों में कई ऐसे मामले हैं जिसमें उनको अदालत के चक्कर लगाने पड़ेंगे, इसके लिए उनको तैयार रहना पड़ेगा। इस वजह से भी बौखलाहट है और ये बौखलाहट आने वाले दिनों में बढ़ने वाली है, जैसे जैसे जांच आगे बढ़ेगी। कुछ मामलों का मैं जिक्र पहले कर चुका हूं। नेशनल हेराल्ड का मामला तो सामने ही है आपके, अगस्ता वेस्टलैंड जो हेलीकॉप्टर की खरीद थी उसका मामला, उसके अलावा रक्षा सौदे का मामला। तो कई मामले हैं जिसमें परिवार के लिए आने वाला समय बड़ा कठिनाई भरा हो सकता है और उसी की छटपटाहट है। इसीलिए लग रहा था उनको कि 2024 में कुछ भी करो, किसी स्तर तक जाओ, किसी तरह मोदी को हटाओ। तो मोदी की पार्टी की सीटों की संख्या तो कम कर दी, लेकिन मोदी को नहीं हटा पाए। तो वो फ्रस्ट्रेशन और ज़्यादा बढ़ गया है और आने वाले दिनों में ये संसद और संसद के बाहर आपको लगातार दिखाई देगा। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।